हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study for exam and knowledge में। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं योग से संबंधित प्रश्न जो आते हैं परीक्षाओं में, उन पर हम लोग डिस्कस करेंगे। तो अब अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। यहाँ पे हम लोग क्या डिस्कस करेंगे, प्राकृतिक संख्याओं के योग पर प्रश्न जो आते हैं, प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों के योग पर जो प्रश्न है और प्राकृतिक संख्याओं के घनों के योग पर आने वाले प्रश्नों को हम लोग डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले डिस्कस करेंगे प्राकृतिक संख्याओं के योग पर आने वाले प्रश्न। जैसे कि यहाँ पे एक प्रश्न दिया गया है जो कि प्राकृतिक संख्याओं का योगफल यहाँ पे ज्ञात करना है। तो प्रथम 120 क्रमागत प्राकृतिक संख्याओं का योगफल ज्ञात कीजिए। प्रथम 120 क्रमागत प्राकृतिक संख्याओं का योगफल ज्ञात करना है। तो क्रमाग इसके लिए हमें तीन फार्मूला, यानी कि यह जो एक पहला फार्मूला है प्राकृतिक संख्याओं का योगफल बराबर क्रमागत प्राकृतिक संख्याओं का योगफल बराबर होता है प्रथम पद धन अंतिम पद बटे के दो गुणे कुल पद की संख्या, कुल पद की संख्या। तो यहाँ पे 120 क्रमागत है, यानी पहला पद क्या होगा, एक होगा, और अंतिम पद क्या होगा, 120, दोनों के बटे दो, और टोटल पद क्या है 120। इसको हम लोग हल करेंगे तो जो उत्तर प्राप्त होगा वही होगा इसका आंसर। प्राकृतिक संख्याओं का यह योगफल हो जाएगा। उसी तरह से तेरह, पंद्रह, सत्रह और 125 का मान ज्ञात कीजिए। का मान ज्ञात करना है, यानी योग ज्ञात करना है इनका। तो क्रमागत प्राकृतिक संख्याओं का योग बराबर पहला पद यानी तेरह प्लस अंतिम पद बटे एक सौ पच्चीस बटे के दो गुणे टोटल पदों की संख्या। टोटल पदों की संख्या यहाँ कहाँ पे है, सत्तावन पद हैं। तेरह से प्रारंभ होकर के एक सौ पच्चीस तक है, तो कितने पद हैं, सत्तावन पद हैं। इसको जब हम हल करेंगे तो हमारा उत्तर आ जाएगा तीन हज़ार नौ सौ तैंतीस, ये उत्तर प्राप्त होगा। यह जो है बाई मिस्टेक प्रिंट हो गया है, तो इसको आप लोग नहीं लेंगे। उसी तरह से एक और प्रश्न है, one minus two plus three minus four plus five minus six dot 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 nine ninety nine minus hundred का मान बताइए, क्या योग बताना है। तो सबसे पहले इसमें हम क्या करेंगे, इस तरह के प्रश्न को हल करने के लिए कि माइनस वाले संख्या को एक तरफ और प्लस वाले संख्या को एक तरफ कर देंगे। जैसे one three five dot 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 nine minus हो जाएगा टू फोर प्लस सिक्स, यानी टू है, माइनस संख्या क्या है two four six dot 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 minus hundred, यानी इसको हम अलग कर लेंगे और इसको अलग कर लेंगे।
तो इस तरह से करने के बाद हम सबसे पहले जो प्लस वाली संख्या है इसका हम प्राकृतिक संख्याओं का योग ज्ञात करेंगे, यानी प्राकृतिक संख्याओं का योग बराबर प्रथम पद यानी प्रथम पद प्लस अंतिम पद बटे दो गुणे कुल पदों की संख्या। उसके बाद इसी तरह से इसका भी निकाल लेंगे हम लोग। तो नीचे जैसे दिखाया गया है योग बराबर हो जाएगा प्लस पहला पद क्या है प्लस और अंतिम पद निन्यानवे, यानी पहला पद एक और अंतिम पद निन्यानवे बटे के दो गुणे कुल पदों की संख्या यहाँ से यहाँ तक के पदों की संख्या कितनी है पचास है, माइनस हो जाएगा। यहाँ यह जो है ऋणात्मक संख्या दो से प्रारंभ है तो माइनस दो पहला पद धन अंतिम पद जो हो जाएगा हंड्रेड बटे दो गुणे पचास, इन दोनों को हल करेंगे तो माइनस पचास हमारा उत्तर निकल कर आएगा। अब बात करेंगे हम लोग प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योग पर प्रश्न किस तरह से पूछा जाता है। प्रथम एन क्रमागत प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योगफल बराबर जो होता है, जो फार्मूला हमें याद रखना है, N N plus one N N plus one two N plus one के बटे सिक्स, यह फार्मूला होता है। तो नीचे इसी पर आधारित एक प्रश्न देखेंगे। प्रथम दस क्रमागत प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योगफल क्या होगा। प्रथम दस क्रमागत प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योगफल क्या होगा, तो एक का स्क्वायर, दो का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर, दस का स्क्वायर। तो योगफल यानी क्रमागत क्रमागत प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योगफल बराबर होता है N N plus one two N plus one बटे सिक्स। तो इसको जब हम हल करेंगे हम लोग, यानी दस प्राकृतिक संख्याओं की संख्या कितनी है दस है, तो यहाँ पे यानी दस हो जाएगा, दस दस प्लस वन टू इंटू जहाँ जहाँ पर एन है वहाँ पे हम क्या लिख देंगे, वहाँ पे जहाँ जहाँ पे फार्मूले में एन दिया हुआ है वहाँ पर हम दस को स्टैब्लिश कर देंगे और उसके बाद उसको सॉल्व कर लेंगे। तो हमारा उत्तर निकल कर आ जाएगा तीन सौ पचासी, तीन सौ पचासी उत्तर हमारा निकल कर आ जाएगा। और एक अन्य महत्वपूर्ण बात यह है कि यदि श्रृंखला, यदि जो सीरीज में अगर दिया हुआ है, जैसे वन थ्री फाइव यहाँ पे देख रहे थे क्रमागत संख्याएं वन टू थ्री लगातार क्रमागत संख्या संख्याएँ थी, संख्याएँ जो थी लगातार थी यहाँ पे, लेकिन सीरीज के रूप में यदि संख्याएँ लगातार नहीं है, वन का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर, पाँच का स्क्वायर, अगर संख्याएँ बीच में से बीच बीच में से जो है संख्याएँ वो लगातार ना होकर के गैप के रूप में है, तो उसका किस तरह से हम वर्गों का योगफल ज्ञात करेंगे। तो उसके लिए जो फार्मूला अप्लाई होगा वह यह अप्लाई होगा। इससे पहले हम लोग यह फार्मूला अप्लाई कर रहे थे, तो इसके बाद हम लोग इसको अप्लाई करेंगे N N plus one N plus two बटे के सिक्स, यह वाला फार्मूला जो होगा अप्लाई होगा। जैसे कि दिया गया है दो का स्क्वायर, चार का स्क्वायर, छः का स्क्वायर, ये जो लगातार नहीं होकर के क्या है बीच में जो संख्या है उन अनुपस्थित है, तो इनका योगफल यानी प्राकृतिक संख्याओं का योगफल ज्ञात करने के लिए इस फार्मूले को अप्लाई करेंगे, N N plus one, N plus two, इसको इस्टेब्लिश कर देंगे, यानी एन की संख्या कितनी है, साठ है, साठ, साठ प्लस वन, साठ प्लस टू बटे सिक्स जो प्राप्त होगा मान, यही क्या होगा, इसके वर्गों का योगफल होगा। अब बात करेंगे हम लोग प्राकृतिक संख्याओं के घनों का योगफल। प्राकृतिक संख्याओं के घनों का योगफल कैसे ज्ञात किया जाता है, तो इसके लिए जो फार्मूला है इसको अप्लाई करेंगे। प्राकृतिक संख्याओं के घनों का योगफल बराबर होगा एन एन प्लस वन बटे टू, दोनों का क्या होगा, दोनों का स्क्वायर। जैसे कि एक का घन, दो का घन, तीन का घन प्लस दस का घन का मान ज्ञात कीजिए, योगफल बराबर जो हो जाएगा इसका योगफल बराबर क्या हो जाएगा, एन एन प्लस वन बटे टू। ये जो फार्मूला है इसको हम स्टैब्लिश करेंगे तो जो मान प्राप्त होगा हमको वह तीन सौ पचास हो जाएगा। और क्या होगा, तीन सौ पचास। इस तरह से हम इसको हल कर लेंगे। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। Thanks for watching.